तो स्वागत थे आप सभी का ग्यापनिक एडिमी के इस नए और लेटिस्ट वीडियो में और ये जो वीडियो है आप लोग के उर्दू फॉर बिगनर यानिकी यू एफबी का पार्ट एट है जिसमें मैं आप लोग को चार अक्छर से मिलकर बने हिंदी के शब्दों को उर् उर्दू में पढ़ना और लिखना बताई थी अगर वो देखे हैं तो ये वीडियो आप लोग के लिए और इसमें जो कुछ भी मैं आप लोग को बताने जा रही हूं वह एकदम आसान एज़ी और हलवा लगने वाला है आप लोग को जिस तरह हलवा खाने में आसान होता है बस मूँ में डालना है और बीना चबाय बीना मेहनत की निगल लेना है इन द सेम वे अगर आप इसके पहले वाला वीडियो देखे हैं तो ये जो वीडियो है आप लोग के लिए एकदम हलवा लगने वाला है क्योंकि आप अल्रड़ी उन दोनों वीडियो में मेहनत तो कर चुके हैं जिसमें मैं आप लोग को दो और तीन अक्षर से मिल कर बने हिंदी के शब्दों को उर्दू में पढ़ना लिखना बताई थी उसमें तो आप लोग अल्रड़ी मेहनत कर चुके होंगे तब अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो एकदम हलवा लेगा बस एक नो चार अक्षण डर चार हर एक है दो और एक कभलू है तो बरकत इसको उर्दू में कैसे ट्रांसलेट करेंगे तो सबसे पहला अक्षण देखिए बां क зачем मैं क्या कहते हैं आप लोग सोचिए इतना आप लोग बगनर से इतना आगे तका आचुके हैं तो इतना तो मालूम क्राव यहां हो गए आप लोग को बो क Undo में hoga डिखते हैं तो यहां पर डे लिख दीजिए ये हो अप लोग कटशा दे बे से बाप प्लस मैं तो राक嗯ति हैँ तो यहां पर रे लिख दीजिए यह यह हो गया बे प्लस रैयाने कि बाप फ्लस रह और फिर अगला प्र है का कोजिम में काव कहते हैं ठीके तो यहां पर काफ़ लिखिया है पिर प्लास लास्ट रच्छर क्या है टो कर दो में च्छे करेकर यहां पर दीजिए यह दोड़ो भी और बघर को लएक рек मिलेंगे यह जिस था अप लोगगDa तीन अक्षर शब्दों को आप लोग उर्द्व में ट्रणस्लेट कर रहे और जिस थरहला हर्व को मिला रहे हैं दह सेमवेंसे पहले आप दा को मिलाएंगे तब कत होगा तो बरकत हो जाएगा ठीक है तो B plus R इन दोनों को पहले मिलाईए तो मिलाने के लिए कैसे मिलेंगे ये जो B का पाठ है इतना पाठ धघग जाएगा यान कि इतना पाठ हट जाएगा सिर्फ इतना वाला पाठ उठाना है आप लोगो बेका आप लोग जानते हैं हमेशा कि इतना बे का जो है ना इतना पाट ढग जाता है सिर्फ इतना ही पाट उठाया जाता है किसी दूसरे हर्फ में जोड़ने के लिए तो इतना पाट उठा लिए यह हो गया आप लोग का बो बे से बो सिर्फ इतना ही उठाना है ठीक अब इसी में रा जोड़ना है यान तो तो यहां पर काफ का इतना ही पाट उठाएंगे तो इतना पाट उठा लिए ठीक है यह हो गया अब इसहीमें काफ से कह होग्या और इसही में ते जूड़ने ते जूड़ देना आप लोग को यान की ता जोड़ देना है यही वाला जो पाठे न यह पूरा लास्ट वाला जो अक्षर होता है लास्ट वाला हर्फ वो पूरा बनता है मैं आप लोग को यह भी बताई हूं तो यह जो ते है यह आप लोग ते पूरा बनाएंगे यहां पर ऐसे ठीके तो प्लस का प्लसता बरकत यह चार अक्षर से बने शब्द को आप लोग उर्दू में ट्रंसलेट कर दीए ठीक अगे बढ़िए अगला शब्द है हरकत हरकत में सबसे पहला अक्षर क्या है वो है ह ह को उर्दू में कहते हैं हे तो यहां पर हे बनाएए आप लोग तो सारा चीज जानते होंगे अप्षर को पह्चानना आई गया होगा कि होको उर्दु में क्या कहते हैं तो यहां हां को उर्दू में हे कहते हैं तो हे लिख दिए प्लास रा है रा को उर्दू में रे कहते हैं तो यहां पर रे लिख दिजिए प्लास का को उर्दू में काफ कहते हैं और फिर प्लास ता को उर्दू में ते कहते हैं तो यहां पर अल्रेडी पहले से ते लिख दिजिए ठीक ह अब ये चारों जूड़ जाएंगे जिस तरह आप इन चारों को जोड़ें इन द सेम वे आप लोग इन चारों को जोड़ेंगे कैसे आप लोग ह कौन सा पाट उठाया जाता है किसी दूसरे हर्फ में जोड़ने के लिए तो इतना पाट फट जाता है सिर्फ उपर वाला यह यानकी हे का जो है इतना पाट उठाया जाता है तो उतना उठा लीजिए यह हो गया ठीक है एक मिनट मार कर थोड़ा अच्छा नहीं चल रहा है यह हो गया ठीक सिर्फ इतना ही पाट उठा ली में तो यह हो गया हा और इसी में रा जोड़ देना है तब हो जाएगा हर ठीक में अब ते जूड़ जाएगा ठीके तो काफ का कौन सा पाट उठता है आप जानते हैं सिर्फ इतना ही पाट उठता है ठीके तो यह काफ का इतना पाट उठाई ठीके तो यह बहुत ही सिंपल है आगे वढ़िए खटमल ह्टमल में पहला अक्षर है क्खा को अर्दू में क्या कहते हैं जिस तरह के से का होता है ओर के में एच जोड़ देते हैं यारी का इच से खा हो जाता है इन्दा सेम वे उर्दू में काफ से का और काफ में जब आप ल सेम वे काफ से को और काफ में एच यान की हे जोड़ देते हैं तो ये काफ में एच मिला कर ये हो जाता है आप लोग का ठीक है ये हो गया आप लोग का ठीक है इसी काफ में यान की को में क्या जूड़ गया है एच यान की हे जूड़ गया है तो काफ में हे मिला कर क्या हो गया खा। इस तरह खा लिखा जाता है तो यहां पर यही वेला खा लिख देना है तो यह लिखदिए खा प्लस उसके बाद अगला क्षर क्या है टा कोर्दू में क्या कहते हैं सोचिए जरा टा कोर्दू में कहते हैं टे तो यहां पर लिख दीजिए टे प्लस मा हैं ठीक है मा कोर्दू में मीम तो मीम यहां पर लिख देना है प्लस ला कोर्दू में लाम कहते हैं तो यहां पर फिर से लाम लिख दीज यह बना देना है जिस तरह यह बना थे ता अलग लगा प्लस ट खट फट हो गया अब मल लगाना है प्लस लाम जोट मल जाएका yem में ला जोड़ जाएगा तो देखिए आप हमेशा मिम का कौन सा पाट उठाते हैं तो ये बिंदु वाला पाट उठाते हैं इतना इतना जो है ये डंटा वाला पाट ये हट जाता है सिर्फ इतना पाट उठाया जाता है आप लोग जानते हैं ठीक है तो इतना पाट उठा ल तो cut plus mal देखिए कितना आसान है इस तरह आपको सारे चारक्षर से मिलकर बने शब्दों को आसानी से उर्दू में translate कर पाएंगे चलिए अगला देखिए अगला शब्द है हर्दम हर्दम में जो सबसे पहला अक्षर है वो है हा हा को उर्दू में हे कहते हैं रो कॉर्दू में रे कहते हैं आप लोग पहले से जानते हैं तो रे लिख दीजिए प्लस आगे क्या है दो दो कॉर्दू में डाल कहते हैं प्लस मा मा कॉर्दू में मीम इस उक्वल टू अब ये क्या जूर जाएंगे यह चारो है जुड़ जाएंगे कैसे जुड़ेंगे अब देखिए मैं आप लोग को बता चुकी हूं कि यह जो हे है जब किसी दूसरे हर्फ में जुड़ता है दूसरे अक्षड में जुड़ता है तो वह अपना शकल चेंज कर लेता है रूप चेंज कर लेता है यह वाला ज से हाँ प्लस इसी में यहीं पराकर जूड़ जाएगा रा तो हे से हाँ और रे से रा यह हो गया हर ठीक है क्या हो गया हर और मैं आप लोगों को अल्रेडी बता चुकी हूं कि हाँ जो है वो शकल चेंज करकर ऐसा रूप ले लेका है ठीक है जब किसी दूसरे हर्फ में बढ़त रटा कर सठीक है तो दाल से द is Aminto को जोड़ दीजिये यह दोनों इस तरह जोड़ जाएंगे तो हे से रहा हर और दाल से दा और मिम से मा दम, तो हर दम देखिए कितना आसान है, चलिए आगे बढ़िए मरकज, मरकज में सबसे पहला आक्षर मा, तो मा को उर्दू में मीम कहते हैं, तो फटा फट यहां पर मीम लिख दीजे, ठीक है, मीम लिख दिए, प्लस र, र को उर्दू में रे कहते है प्लस का को उर्दू में काफ कहते हैं तो यहां पर काफ लिख दीज़े उर्दू में यह वाला जीम कहते है ठीक है यह वाला जौ के लिए आप लोग उर्दू में यह वाला जीम का Arms करेंगे यनि कि यह वाला जा का यूझ करेंगे लेकिन जब नीचे बिंदु वाला जाएगा न तो यहicate नहीं तो जाल का यूझ करते हैं कैसे जुड़ेंगे तो आप लोग जानते हैं मीम का कौन का पाठ उठाया जाता है तो ये वाला पाठ उठाया जाता है तो उठा लीजिए इतना तो ये हो गया मीम से मा और इसी में रे यान की रा जोड़ देना है आप लोग अनुमान लगा पा रहे होंगे I think ठीके तो यहा यह का हो गया और इसी में जा यानि की जोड़ देना है तो जो जो यह ना यहीं पर लास्ट में आकर ऐसे जुड़ जाएगा और उपर एक ठो नुक्ता दे देंगे तो यह हो गया मर प्लस कज ठीके देखिए कितना असान मरकज लिखा गया आगे बढ़िए रहबर रहबर म किया है जोड यह जो जाएगे और यह जो हा को इसके पास लाकर रख देंगे रह हो गया बस इसमें कुछ नहीं जोड़ने हैं यहां पर जोए नहीं अपना सकल चिन नहीं करेगा यह बिल्कुल इसी तरह इसके पास आ जाएगा रह के पास जाकर सट जाएगा ठीके तो यह हो गया रह पलस बर बर जोड़ना है न तो बॉप लस रह ठीके अब आप लोग जानते हैं बे जब जुरता है तो उसका कौन सा पाट उठाया जाता है तो इतना पाट ऊठाए जाता है तो सिर्फ इतना ही पाट उठाई है ठीक है तो देखिए यहाँ पर एक चिज़ आप लोगो समझ में आ रहा होगा कि पहले दो अक्छर को जोरना है फिर अगले दो अक्षर को जोड़ना है जैसे कि मरकस में सबसे पहले मर को जोड़ना है तो मर मीम प्लस रे जोड़ दिये मर और फिर दूसरे दो अक्षर को जोड़ना है कज फिर कज ठीक है दो दो अक्षर को जोड़ना है मर प्लस कज रह प्लस बर ठीक है खट प्लस मल देख रहा है दो अक क्या किते हैं नून क्याते हैं आप लोग सिस्ता के से कहा इन काफ से का और काफमेहें मिला देंगे तो काफ मेहें मिला कर हो जाता है तो यहाँ पर देखिए यह वाला खा लिखेंगे तो खा हो गया प्लास टा कर्दू में टे कहते हैं तो ये अब ये चारों जूड़ जाएंगे तो सबसे पहले आप इन दोनों को जोड़िए नट फिर आप लोग खट जोड़ेंगे दो अक्षड जोड़ना अगर आप लोगो आ गया है तो ये भी जोड़ना असान हो जाएगा क्योंकि इसमें सबसे पहले आप लोग दो अक्षड को जोड़ रहे हैं फिर अगले दो अक्षड को फिर चार अक्षड बन जा रहा है ठीक है तो बिलकुल उसी तरह तो नून का कौन सा पाट उठाएंगे सिर्फ इतना ही पाट उठाएंगे आप लोग इतना पाट जो है नून का वह खट जाता है 9 का सिरी इतना फाट उठाना है आप लोग को उठा लिए इतना पाट यह ओगी आप लोग का नून से नौ अब इसी में पट जोड़ना हे नहीं तब ना नठ होगा तो यहाँपर टो जोड़ दीजिए यहीं पर लाकर यहाँव तो नौ प्लस्टा नट हो गया और खा प्लस्टा खट हो गया नट खट देखे कितना आसान है दो दो पहले अक्षर को जोड़े पहले इन दोनों को जोड़े फिर इन दोनों को जोड़े ठीक है बिलकुल आसान है दो अक्षर वाले शब्दों को आप लोग जोड़ना तो जा कहते हैं लाम कहते हैं तो लाम लिख्षिये खुल कीषिटेश हूं प्लस प्लस आपको कर दूमे कहते हैं अब ये चारहों जुट जाएं कैसे जुड़ेंगे कुण सा पाथ ऊठा जाता है है ये द्रटर वाला पाथ ऊठा जाता हैẬ आप लोग जानते deptince इतना सिर्फ इतना ही पाट उठाया जाता है किसी दुसरे हर्फ में जोडने के लिए यहां पर कंकिसे इतना पाट उठा लिए गाया लाम से लॉए और इसे में बंधरन लग अम क्यांस्सय बहुतने करें और सिर्फ इतना ही भाग आप लोग जानते उठाया जाता है ठीक है तो फे यहन की पा इतना पाट उठा लीजिए यह लीजिए यह होगी आप लोग का पें से यहां पर तीन फोटा दी हूं अक्षर मैं इस तरह तीन फोटा देती हूं ठीक है आप लोग समझ जाएगा कि यह तीन ठो नुखता है ठीक है तो यह होगा आप लोग का पॉ ठीक तो पॉ और इसी में टा जोड़ देना है तो यहीं पर लाकर ऐसे लास्ट वाला जो अक्षर है आप जानते हैं पूरा का पूरा बनता है तो टे जो है यहां पर पूरा बन देड़ेगा ठीक है यह मैं लिखना भूल गया है चलिए नीचे बिंदु रहेगा तो ध्यान दीजिए यहां पर सबसे पहला अक्षर है वह है बाओ को अर्दू में क्या कहते हैं तो ब लिख डीजिये लाक ओरदू में लाम कहते हैं तो लाम लिख दीजिए प्लस गहां ग जोड़िये ठीक है इन दोनों को जोड़ेंगे फिर इन दोनों को जोड़ेंगे तो पहले बल को जोड़िये तो बल बॉक आप जानते हैं इतना पाट कर जाता है और इतना ही पाट उठता है तो इतना पाट यह हो गया और इसी में लाम जोड़ दीजिए बल हो गया ठीक यह क इतना ही पाट सॉरी यह यह वगा इतना पाट उठा लिएगा और इसी में यह मीम जोर देना यहीं पर आकर में जोर जाएगा और से में आप बाल प्रक्राइन से और मीम लेंसर फWh Mad?. प्रेगे हैं लीवे हैं पहले हैं और यह हो गया दोनों कौ जोड़िए यानिकि इसार को जोड़िए फिर इस इसार को जो हें आसानी से आप लोग जानते हैं यह हैं subt पाट चीया है G तो यह हो गया सीन से सा और इसी में जो रहना लाकर जोड़ देना है दकी कितना असान है तो यहां पर जो है आप लोग रही जोड़ और सर हो गया अब एक बार और सर जोड़ देना है याणि कि बिलकुल इसी तरह सर प्लस सर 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 ये दोनों और फिर ये दोनों जुड़ गए हैं तो सर सर हो गया कितना असान अगे बढ़िए पल भर पल भर में सबसे पहला अच्छर जो है वो है पा को अर्दू में कहते हैं पे तो ये हो गया लिखा गया पे प्लस ला को अर्दू में लाम कहते हैं तो लाम लिखिए, प्लस भा, भा को उर्दू में क्या कहते हैं, तो आप लोग जानते होंगे, जिस तरह B से बा और B से बा और B में H यानिकी हे मिला कर भा होता है, और भा कैसे लिखा जाता है, तो ऐसे लिखा जाता है, तो यह हो गया आप लोग का भा, ठीक, और लास्ट व आप लोग जानते हैं इतना ये जो पे है इतना कट जाएगा और सिर्फ इतना ही भाग उठेगा ठीक है इतना भाग ये होगे आप लोग का पे से पा ठीक और इसी में ला जोड़ देंगे लाम तो ये होगे आप लोग का पल अब भर जोड़ देना है इसमें तो भा ये जिस होगे आप लोग का भो और यह होगे आप लोग का रो तो भर पल प्लस भर पल भर तेखिए कितना आसान आगे बढ़िए जमजम जमजम में सबसे पहला अक्षर क्या है जा और वह भी नहीं तो जा के नीचे बिंदू है तो कौन सा जा यूज करेंगे जे यूज करेंगे है कि मीम कहते हैं तो ये मीम से मह फिर जा है एक मिनट सिघ्व है ठीक तो यह हो गया जाぎ यानि कि मीम अभी जूर जाएंगे तो सबसे पहले आप इन दोनों को जोड़ेंगे ना तो देखें जोड़ना कितना असान है इन दोनों को पास में ला दीजिए बस हो गया यह गया जम और फिर यह वाला जम जम प्लस जम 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 देखिए ये तो बहुत ज़दा आसान था आगे बढ़िए देखिए अगला शब्द है चम्पक चम्पक तो चम्पक में सबसे पहला अक्षर है वो है चा चा कुर्दू में चे कहते हैं तो यहां पर चे लिख दीजिए बीच में तिन थो नुपता और मा मा कर्दू में मीम कहते हैं तो यहां पर मीम लिख दीजिए फिर प्लस पा कर्दू में पे कहते हैं ठिक और प्लस का का कर्दू में काफ कहते हैं तो यह जो है चारों जोड़ जाएंगे पहले यह दोनों जुड़ेंगे फिर यह दोनों जुड़ेंगे ठीक है तो सब सबसे पहले चम को जोड़िये आप लोग जानते हैं चौ यान कि चे को किसी दूसरे हर्फ में जोड़ने के लिए कौन सा पाट उठाया जाता है तो यह वाला ऊपर वाला पाट इतना जो है ना चौ का इतना पाट उठा लिए तो यह हो गया चे से चौ और इसी में मीम लिखेगा ठीक है तो यह आप लोग लिख दीजिए पे से प और इसी में जो काफ है ना पूरा का पूरा जूर जाएगा यहां पर ऐसे ठीक है तो प्लस पक चंपक देखिए कितना आसान है आगे बढ़िए हल चल हल चल में जो पहला अच्छल है वह हा तो हा कुर्दू में क्या कहते हैं हे कहते है तो यहां पर लिख दी जिजी चोटी है प्लस लम लोक अदो में लाम कहते हैं तो यहां पर फटाफट लिखिए लाम तो यही वाला जो छोटी है अब ये इस तरह सकल में आ जाएगी तो ये हो गया हे से हा और इसे में लाम यान किल्ञ झुड़ेगा ना तो लाम यहीं पर ऐसे जुड़ जाएगा तो हे से हा प्लस लाम सेला हल हो गया अब ये चल जोड़ना है और आप लोग जानते हैं चे का जो है इतना ही पाट उठाया जाता है तो इतना पाट उठा लीजिए तो ये चे से चा हो गया और इसी में लाम जोड़ दीजिए ऐसे तो हल प्लस चे से चा और लाम से ला चल हल प्लस चल क्या हो गया हल चल ठेक है दम दम ये तो बहुत ज़दा आसान है दा कोर्दू म में, मीम कहते हैं फिर से दा को चुर्धу में, दाल प्लस मीम को उर्धू में, मा को चुर्धू में, मीम, जोड़ना कितना असान है, इन दोनों को बस पास मिला दिजए ठीक है, ये हो गया। स पीम और बहुत दम ये तो बहुत ज़दा नीचे बिंदू यह् है और इस जा के लिए यूज होगा उर्दू में जी ठीक है तो यह हो गया जीं में क्या कहते हैं तो गाफ के यहां पर पर लिखिए फिर से चूर से पहले जग फिर McMahon कक दाफ माई पना मीझ важно बनाएक थो तो यह हो गया जग और प्लस इसी में गाफ जोड़ देंगे यह हो गया गाफ जोड़ गया तो यह हो गया जग और फिर मग जोड़ना है तो मग का सिर्फ आप लोग जानते हैं मीम का इतना ही पाट उठाया जाता है तो इतना पाट उठा लीजिए और इसी में गाफ जोड़ सा कोर्दू कोर्दूं में सीन कहते हैं यहां पर एक मिनत लिखेए यहां पर सबसे मेद जूडँेगा उसके जूडब जूड़ेगा तो कैसे हैं के सिन और उसके बाद से गम जोड़ना है तो गाफ का आप लोग जानते हैं सिर्फ इतना ही पाठ टुठता है ठीक है तो इतना पाठ उठा दिए गाफ से गाव और इसी में मिलाष्ट में जोड़ दीए तो यह हो गया सीन से सा और रे से रह सर प्लस गाफ से गाव मिम से माव सर प् करदू में बे कहते हैं और प्लस तो को दू में टे कहते हैं अब यह जूड़ जाएंगी सबसे पहले सर जुड़ेगा उसके बाद बत जुड़ेगा अब देखिए सर में जो है ना आप लोग बिल्खुल जिस तरह यहां पर सर जो रहें थे विल्कुल उसी तरह यहां पर जो देंगे तो यह हो गया बेसे बाहर ते सिता बत सर प्लस बत सर बत आगे बढ़िए पत जड़ प्योर हिंदी वाड़ है पत जड़ का महीना चलता हैना तो देखिए इसको कैसे उर्दु में ट्रंसलेट करेंगे पत मैं सबसे पहले पाक्षरा रहे ना तो परकुर्दु में प वे जीम से जा और जीम में हे जोड़ देते हैं यानि की एच जोड़ देते हैं तो जीम में एच मिला कर जा हो जाता है ठीक है तो जा कैसे लिखा जाता है ऐसे लिखा जाता है तो यह हो गया जा प्लस अड़ा अड़ा कुर्दू में रे कहते हैं मैं आप लोगो अलिफ बे प पढ़ाई थी ना तो वहां पर बताई थी यह डे हो गया ठीक अब देखिए सबसे पहले पत जुड़ेंगे उसके बाद जुड़ेंगे तो पहले पत को जोड़िए पे का इतना पाठ कर जाएगा सिर्फ इतना ही पाठ उठेगा तो इतना पाठ उठा लिजिए पे से पा हो और इसी में यह डे यानि की या जोड देना है ते जोड दिए ऊपर बना देना है तो इसी तरह प्ल्स पापा कोर्दू में पे कहते हैं फिर प्लस ट कोर्दू में ट केते हैं तो यहाँ पर ट्लीग दीजिए तो सबसे पहले जुरेगा उसके बाद पट जुड़ेगा जहां बिल्कुल इसी तरह बनेगा यहां पर बना दीजिए एक मिनाट अच्छा नहीं बना थोड़ा अच्छा से मैं बना दूँ यह हो गया जहां ठीक है और इसी में टे यानि ही ट जोड़ देंगे तो यह हो गया आप लोग का जट फिर यह पा जो है पे इतना पाट कर जाएगा और सिर्फ इतना ही जुड़ेगा ठीक है तो इतना हो यह हो गया पे से पांग और प्लस इसी में ते जोड़ देना है तो यह बड़ी हचरत तो राह जायते हैं तो यहां पर डाल दीज़िए प्लस सा कोड़ी कें ते हैं तो स्यनु डाली एफ्र और्स रहा को रूदू में रह कहते हैं प्लस तो कुर्दू में टे कहते हैं अब देखिए जूह के एसे यह थोड़ा यूनिक है कि यह ह Empress को जूढएंगे उसके बद रत को जोड़ना है नहीं नोगों तो सबसे पहले जोड़िये सिर्फ इतना ही पाठ उठाते हैं हो गया और इसी में सीन जोड़ो हस रहे हो गया और उसके microwave और लास्ट में आप दोग आप पूरा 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 की यह हो गया यह से हों और यृत ृत की लेकिन यहां पर यह तीनों एक साथ जूडते हैं ठीक है? आप लोग सोच रहे होंगे कि ऐसे लिखाएगा हसा और प्लस रत लेकिन ऐसा गलत हो जाएगा ऐसे आप लोग को नहीं लिखना है ये होगा आप लोग का हस रत ठीक आगे बढ़िए बख-बख ये तो बहुत जधा असान है बे से बख प्लस काफ से का फिर प्लस बे से वा प्लस काफ से काफ अब ये जुड़ जाएंगे कैसे जुड़ेंगे बे का इतना पाट कर जाएगा सिर्फ इतना ही उठाना है तो ये हो गया बे से वा और इसी में काफ जुड़ देना है बक हो गया प्लस सॉरी यहां पर प्लस क्यूं दे रही हूं प्लस इसके लिए यहां पर उर्दू में za लिखना है क्या कहते हैं उर्दू करेंगे सिर्फ इतना पाट उठा दिये हैं ओर सिर्फ इतना ये पाट उठाए हैं अप लोग और फिर इसी के यह जो है ना रे यहीं पर लाकर ऐसे जोड़ देना है तो इसी में हे से हा जवाद से जा और रे से रा इसी में जोड़ गया और लास्ट में ते जोड़ देना है तो हे से हा जवाद से जा हज और रे से रा और ते से रा रत हजरत देख रहे हैं बाकी सब में अलग-अलग हो उसहा था बक प्लस बक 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 यह दोनों जन अलग थे अलग-अलग हो जा रहा था लेकिन यहां पर छषत और घिव्ण । थीक Cookie तो यह चीजश द्यान में रखिएगा आगे बढ़िए मन भर में में मां को भूर्दू को मुद्दू मैं कहते हैं कि कहते हैं जहीं कि फडाफ़त बताने समय यह नून से ना हो गया उसके बाद से भा- met u क्यसे लिखा जाता है दे सेट और में edge मिलाकर यानद की है मिलाकर होता है तो ऐसे लिखा जाता है यह वह गया अप्लंग का प्लस बाद दीन की कैसे पहले मन को प्सक्तिoweas उठाली इतना पाट मीम मुं का हो गया और इस कितना असाना है चलिए अगला शब्द है धड़कन धड़कन में जो सबसे पहला अक्षर है वह है ध्ड़कोर्दू में क्या कहते हैं तो जिस तरह D से Da Hindi में इंगलिस में D से Da और D से logistics दाल में होता है और लिखा जाता है ऐसे ठीषा तो यह हो गया आप लोगogy का दो प्लस रा रiko a कया कहते है र कर थो में रे जल्दी जल्दी में अच्छा नहीं लिख रही हूं चलिये का को को अर्दू में कास कहते हैं हो गया कास लिख दी और प्लस नौ को दो मैं नून कहते हैं यहां पर फिर से नून लिख दीजिए ठीक अब यह जुड़ेंगे सबसे पहले धर जुड़ेगा उसके बाद कन चार अक्षर से मिलकर बने कुछ हिंदी हिंदी के शब्द जिसको मैं आप लोगों को उर्दू में ट्रांसलेट करना बता बता दी कि कैसे जोड़ा जाता है चारों अक्षर को सबसे पहले आप लोग को दूंदी के सबडों को Change कर На कर रों ना चार अक्षर से मिलकर बने हिंडी के शब्दों को उर्दु में ट्रांसलेट बिलकुल आसानी कर पाएंगे ठीक है तो अब आप लोग जो है ना मैं यापर कुछी हिंदी के शब्दों को लिखी हूँ और कुछी हिंदी के शब्दों को उर्धू में ट्रांसलेट की हूँ आप चाहे तो चार अक्षर से मिलकर बने हजारों हिंदी के शब्द को create कर सकते हैं खुद से और उसको किजिए जितना ही जिदा आप लोग खुद से चार अक्षर से मिलकर बने शब्दों को create करेंगे हिंदी में और फिर उसको उर्दू में translate करेंगे उतना ही जिदा आप लोग का practice होगा और जितना ही ज़ल्दी आप लोग उर्दू को सीख पाएंगे तो अभी इस वीडियो में मैं आप लोगो चार अक्षर से मिलकर बने हिंदी के शब्दों को पढ़ना ना बता दी, अब नेक्च वीडियो में मैं आप लोगो मात्रा वाले शब्दों को पढ़ना लिखना बतांगी जैसे कि माला, काला, माली जिस तरह और आई-ई, मात्रा वाला वो शब्द को उर्दु में कैसे translate करते हैं, कैसे लिखते हैं, यह सारी चीजे मैं आप लोग को बताऊंगी, ठीक, तो कोई भी confusion हो, इससे related, आप हमें comment करकर पूछ सकते हैं, जो कुछ भी मैं आप लोग को समझाई, समझ में आया है, तो वीडियो को like जरूर कीजेगा, और उ घंटी को दबाएंगे ना तो all का आप सनाएगा, तो आप लोग को all पर click कर ले रहा है, उससे होगा यह कि मेरी रोज आने वाली all वीडियो का all notification आप तक सबसे पहले पहुँचेगा, ठीक, तो फिर मिलेंगे next video में next topic के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा क्याओने सी के बाएंगे यह घजए पास, तब लोग का आप जय है, तो आप वचे में अपने से अपारएंगे प्रूबसाइबसागा, तो आप विले में उत खुदा हीज़र पार दितना में बाएंगे को जब तो आ भार रवागे है, तो इय है, अब दो हैसे हैं और दो